Hello everyone, welcome to Education Rise. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे राजस्थान फ्री स्कूटी योजना 2022 के बारे में। 12th class के रिजल्ट के साथ ही अब जो छात्राएं हैं जिनको स्कूटी मिलनी होती है, फ्री स्कूटी जो राजस्थान सरकार की योजना है, इसकी कंप्लीट कंप्लीट जानकारी मैं आपको इसमें देने वाला हूं। कितनी छात्राओं को मिलेगी, किस किस कैटेगरी में कैसे मिलती है, इसकी संपूर्ण जानकारी प्राप्त करेंगे आप इस वीडियो में, और कौन कौन सी योजनाएं जो है वो उसके तहत ये छात्र ये जो स्कूटी जो है वो छात्राओं को मिलेगी। तो एक योजना तो है काली बाई भील मेधावी छात्रा स्कूटी योजना और दूसरी है देवनारायण स्कूटी योजना। कितने प्रतिशत पर मिलेगी इसकी संपूर्ण जानकारी आपको इसमें आ, मैं जो है वो देने वाला हूं। तो सबसे पहले देखिए, मैं यहाँ पर आपको एक न्यूज़ दिखाता हूं जिसमें लिखा है कि नौ हज़ार नौ सौ अट्ठावन छात्राओं को मिलेगी स्कूटी, और ये स्कूटी जो है कैसे कैसे मिलनी है इसकी संपूर्ण जानकारी हम यहाँ पर देखने वाले हैं। आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि हमारा ऐप है Education Rise नाम का, प्ले स्टोर पर अवेलेबल है, आप उसे Download करें, जिसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। फाइव स्टार रेटिंग मिली हुई है, आप इसे प्ले स्टोर से Download करिए और लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जहाँ पर हमने कई सारे कोर्सेज लॉन्च किए हैं, आप उन्हें अपनी सुविधा अनुसार देख सकते हैं। इसके अलावा हमारा जो टेलीग्राम चैनल है Education Rise नाम का, टेलीग्राम पर आपको मिलेगा, उसकी भी लिंक हमने इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दी है, आप उसे ज्वाइन करिए। विभिन्न योजनाओं के बारे में और साथ ही साथ विभिन्न कोर्सेज के बारे में हम सीधे हमारे टेलीग्राम चैनल में जो है वो सूचना डालते हैं। तो आइए आगे बढ़ते हैं और हम यहाँ पे बात करेंगे स्कूटी योजना के बारे में। लिखा हुआ है कि प्रदेश की नौ हज़ार नौ सौ अट्ठावन छात्राओं को जल्द राज्य सरकार की ओर से कालीबाई भील मेधावी छात्रा स्कूटी योजना और देवनारायण योजना में स्कूटी मिलेगी। इनकी फाइनल लिस्ट जारी हो चुकी है, लेकिन इसमें भी कॉमर्स के बिगड़ते गणित की बानगी देखने को मिली है। तो आपको कुछ कॉमर्स वाली न्यूज़ पर आपको ध्यान नहीं देना है, ये परसेंटेज के हिसाब से उनका छात्राओं का सिलेक्शन नहीं हो पाया है, छात्राएं मिली नहीं है जितना क्राइटेरिया रखा है उसके हिसाब से। आगे लिखा हुआ है कि दरअसल कालीबाई योजना में जो छात्राएं हैं कॉमर्स की, उनके लिए पाँच प्रतिशत कोटे में भी कई जिलों में कॉमर्स पढ़ने वाली छात्राएं नहीं मिली है। ठीक है, विषयवार नहीं मिलने से करीब पंद्रह सौ स्कूटियां जो वो बट नहीं पाएगी, जबकि सरकार ने स्कूटी बांटने में कला वर्ग को पचपन प्रतिशत और साइंस को चालीस प्रतिशत एवं कॉमर्स का पाँच प्रतिशत कोटा जो है उसमें तय किया हुआ है। स्कूटी बांटने वाले विभागों में उच्च शिक्षा विभाग, अल्पसंख्यक मामलात, समाज कल्याण, माध्यमिक शिक्षा और अन्य शामिल हैं। गौरतलब है कि कालीबाई योजना में राजस्थान बोर्ड की पैंसठ प्रतिशत से अधिक और सीबीएसई की पिचहत्तर प्रतिशत से अधिक अंक लाने वाली छात्राएं आवेदन कर सकती हैं। तो इसमें क्या होता है कि जो आवेदन करना होता है स्कूटी के लिए, उसमें जो राजस्थान बोर्ड की जो कक्षा है उसमें अगर आपने पैंसठ प्रतिशत अंक प्राप्त किए हैं जिन छात्राओं ने, वो इसके लिए आवेदन कर सकती है। और सीबीएसई बोर्ड से जिन्होंने ट्वेल्थ पास की है उनके पिचहत्तर प्रतिशत या उससे अधिक हैं अगर, तो वो आवेदन कर सकती है, उन्हें छात्रवृत्ति मिलेगी।
तो ये तो हमने इसमें देख लिया। अब यहाँ पे देखिए कैटेगरी वाइज जो है वो कैसे कैसे दी जानी है। लक्ष्य था जैसे उच्च शिक्षा में 1690 का और यहाँ पे सिलेक्शन हुआ है 1661 छात्राओं का। ईबीसी कैटेगरी में 600 जो है वो लक्ष्य था और 573 छात्राएं जो है वो मिली है। एससी की 1000 छात्राओं का लक्ष्य था जो 921 मिली है और इस तरीके से ये पूरा इसमें जो है वो विवरण दिया गया है। और इसके बाद में बारहवीं कक्षा, दसवीं कक्षा और देवनारायण योजना के तहत भी जो है वो इस प्रकार की छात्रवृत्तियाँ थी, ठीक है। इसके बाद में यहाँ पे देखिए लिखा है कि विषयवार नहीं मिलने से सरकार ने ज़्यादातर आर्ट्स कॉलेज खोले हैं। तो ये तो हमने देखा कि किस तरीके से मिलना है। और अगर आपको इसके बारे में और ज़्यादा जानकारी चाहिए तो आप हमारे कमेंट बॉक्स में हमें कमेंट कर दीजिए। और अगर आप ज़्यादा कमेंट करते हैं कि इसके लिए अप्लाई कैसे करना है और क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स चाहिए तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिएगा, मैं नेक्स्ट वीडियो उसी पर जो है वो बना दूंगा। तो ये थी जानकारी हमने आपको देने का प्रयास किया है। और इसके साथ मैं आपको बता दूं कि हम यहाँ पे विभिन्न कोर्सेज करवाते हैं, कॉम्पिटिशन कोर्सेज करवाते हैं, जिसमें B S C, B S T C जिसे डी एल एड कहते हैं इसकी तैयारी करवाते हैं, पी टी टी की तैयारी करवाते हैं, रीट की करवाते हैं, फर्स्ट ग्रेड लेक्चर की करवाते हैं, सेकंड ग्रेड की करवाते हैं। और क्लास टेन से ट्वेल्थ तक के जो स्टूडेंट्स हैं उनको भी हम कोर्सेज अवेलेबल कराते हैं और हम उनकी भी जो है वो लाइव क्लास भी लेते हैं। तो जो नए कैंडिडेट हैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। Thank you.